नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। एक बहुत ही बेहतरीन और महत्वपूर्ण सेशन के साथ आपके सामने उपस्थित हैं, जिसकी चर्चा एक बार पहले भी हम आपसे लगभग एक दिन पहले कर चुके हैं। किस प्रकार से मालदीव हुआ था भारत विरोधी और हमारे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी अपने भारत के ही आइलैंड, एक हमारा जो केंद्र शासित प्रदेश है, कई सारे लगभग 36 आइलैंड का समूह है, नाम है जिसका लक्षद्वीप, वहां जाते हैं और फोटो खिंचाते हैं और कहा जाता है कि मालदीव को भारत के द्वारा ये चुनौती दी गई है। और उसके बाद मालदीव के कुछ मंत्री जो हैं वो भारत विरोधी बयान देते हैं, तीन मंत्रियों को सस्पेंड कर दिया जाता है। और किस प्रकार से भारतीयों ने मालदीव की हालत ख़राब कर दी है, मालदीव की जो इकोनॉमी है वो संकट में आ चुकी है। आज के सेशन में विस्तारपूर्वक इन्हीं सब बातों की हम चर्चा करेंगे। ट्रेंड जो किसी समय पर चल रहा था लक्षद्वीप को लेकर, लक्षद्वीप लगातार हैशटैग लक्षद्वीप सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंडिंग में था, लेकिन जैसे ही सोशल मीडिया के ऊपर खबर निकल कर आती है कि मालदीव की जो इकोनॉमी है वो पिछड़ रही है, उसके बाद ट्रेंड शुरू होता है bycottmaldives। Bycottmaldives का ट्रेंड शुरू होता है। क्यों ये शुरू होता है? After Male ministers derogatory remarks on PM Modi. PM Modi के ऊपर भद्दी टिप्पणियां इनके द्वारा की गई, भारत के कल्चर को ऊपर इनके द्वारा सवाल उठाए गए, जिससे भारतीयों के अंदर गुस्सा भड़का और पूरे सोशल मीडिया पर 144 करोड़ के करीब जो भारतीय हैं उनकी ताकत के साथ जो सोशल मीडिया का यूज़ करने वाले लोग हैं वो मालदीव के पीछे पड़ जाते हैं। Indians cancel Maldives trips, Maldives घूमने के लिए जो भारतीय जाते हैं वो अपने ट्रिप्स को कैंसिल कर देते हैं और जो मिनिस्टर की पोस्ट है वो आ जाती है लाइमलाइट में। Maldives government suspend ministers who made racist comments. Racist comment जो किए गए थे, मालदीव की सरकार बैकफुट पर आती है और अपने मंत्रियों को ही बर्खास्त कर देती है। किसी समय पर लक्षद्वीप था ट्रेंडिंग में और इसके साथ में अब ट्रेंडिंग में चल रहा था एक्सप्लोर इंडियन आइलैंड्स की इंडिया के पास जो अपने बेहतरीन आइलैंड्स हैं, चाहे वो लक्षद्वीप हो चाहे वो अंडमान एंड निकोबार हो, इनको आप एक्सप्लोर कीजिए, कहीं दूसरी जगह जाने की क्या ज़रूरत है जी, जब भारत के अंदर ही सब कुछ अवेलेबल है। Maldives president's foreign ministry website down, इनकी जो वेबसाइट है वो भी डाउन हो गई। कहा गया कि इनकी वेबसाइट किसी ने हैक कर ली। अब किसने की, आप चाहें तो कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। जब इनकी गवर्नमेंट की टूरिज्म की वेबसाइट जब चल रही थी वो वेबसाइट इनकी नहीं चली, इनकी जो प्रेसिडेंट की वेबसाइट है वो इनकी बिल्कुल भी नहीं चल रही थी। अब पता नहीं किन किसने, किन लोगों ने, कौन से देश ने इनकी ये वेबसाइट्स हैक कर ली। प्रेसिडेंट का जो ऑफिस है वो जानकारी देते हैं एक्स के ऊपर।
Please note that president's official website is currently facing an unexpected technical disruption. Technical disruption जो है वो फेस कर रही थी इनकी जो प्रेसिडेंट की वेबसाइट थी। सोशल मीडिया पर मालदीव का विरोध बढ़ा। पीएम मोदी ने लक्षद्वीप दौरे का एक वीडियो शेयर किया था। इसमें खूबसूरती के लिहाज से लक्षद्वीप अब मालदीव को टक्कर देता नजर आया था। इसके बाद सोशल मीडिया पर लोग कहने लगे कि लाखों रुपए खर्च कर मालदीव जाने से बेहतर है कि लक्षद्वीप जाएं। इससे मालदीव के मंत्री और नेता नाराज हो गए। उनके आपत्तिजनक पोस्ट के बाद सोशल मीडिया पर भारतीयों और मालदीव के नागरिकों के बीच में जंग सी छिड़ गई। भारत के लोगों का गुस्सा इतना बढ़ गया कि वे देश में हैशटैग बाइटैग bycottmaldives ट्रेंड करने लगा। लोग मालदीव का जमकर विरोध कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि पीएम मोदी के लक्षद्वीप दौरे से मालदीव के टूरिज्म को तगड़ा झटका जरूर लगने वाला है। आप देखते हैं क्या ट्वीट इनके द्वारा किए गए थे पीएम मोदी के खिलाफ। आप देखते हैं द मूव इज ग्रेट. ये असल में इनका एक मंत्री है, जाहिद रमीज करके इनका एक मंत्री मंत्री है, member of Progressive Party of Maldives. फिलहाल जो इनके राष्ट्रपति हैं वो पहुंचे हुए हैं चीन की यात्रा पर। चीन की यात्रा पर ये भारत को विरोध अपना दिखाने के लिए पहुंचे थे और इनके मंत्री भड़क जाते हैं और इनके मंत्री मोदी जी के बारे में उल्टा सीधा कमेंट करते हैं। द मूव इज ग्रेट, कि आपकी ये मूव अच्छी है कि आप लक्षद्वीप को दिखा रहे हैं। However the idea is competing with us is disillusion. कुल मिलाकर आप जो है एक भ्रम की स्थिति में हैं कि आप मालदीव से टक्कर ले सकते हैं। How can they provide the service we offer, कि आप हमारे जैसी सर्विस कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं। How can they be so clean, कि इतनी साफ सफाई वाले ये कैसे हो सकते हैं। The permanent smell in the room will be the biggest downfall, कि लक्षद्वीप का जो डाउनफॉल का सबसे बड़ा कारण होगा वो होगा आपके कमरों में जो बदबू आएगी। ऐसे ही इनके अगले मंत्री हैं वो भी ट्वीट करते हैं, वो बताते हैं, वो लोगों से कहते हैं while I wish success for India tourism, कि मैं इंडिया के टूरिज्म को सक्सेस की विश करता हूं। Targeting the Maldives is expect explicitly isn't diplomatic, कि मालदीव को टारगेट करना डिप्लोमेटिक नहीं है। हालांकि पीएम मोदी ने मालदीव को टारगेट बिल्कुल किया भी नहीं था। India faces significant challenges competing in beach tourism, की बीच टूरिज्म में इंडिया को काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस का सामना करना पड़ेगा। Considering our resort infrastructure exceeds their total islands, कि हमारा जो रिजॉर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी बेहतरीन है। और इनकी एक और मंत्री हैं वो हद पार कर देती हैं, वो पीएम मोदी को जोकर बताती हैं। प्रधानमंत्री मोदी के हालिया लक्षद्वीप दौरे पर मालदीव से तीखी प्रतिक्रिया आई है। मालदीव की युवा सशक्तिकरण, सूचना और कला उपमंत्री हैं, नाम है जिनका मरियम, मरियम सिउना। इन्होंने बेहद जहरीली जुबान बोलते हुए नरेंद्र मोदी के लिए जोकर और इजराइल की कठपुतली जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया, जिससे सोशल मीडिया पर जंग, जमकर हंगामा हुआ। सोशल मीडिया यूजर्स ने लक्षद्वीप द्वीप से अपनी तस्वीरें साझा करने के लिए भारतीय प्रधानमंत्री के लिए खिलाफ अभद्र टिप्पणी के लिए मरियम सहित मालदीव सरकार के अधिकारियों को जमकर लताड़ लगाई है। क्या लताड़ लगाई है वो भी देखेंगे। ये इनकी जो मंत्री हैं उनका ट्वीट आप देख सकते हैं, व्हाट अ क्लोन, क्या जोकर हैं, the puppet of Israel, Israel का जो पपेट कठपुतली बताया गया है, mister Narendra diver with life jacket, मतलब जो तस्वीरें आई थी निकलकर पीएम मोदी जो डाइव करते हुए नजर आए थे लक्षद्वीप के अंदर पानी में, उसको लेकर also we don't need your military presence here, कि हमें आपकी मिलिट्री प्रेजेंस भी यहाँ नहीं चाहिए। हालाँकि मिलिट्री प्रेजेंस यहाँ पर भारत की क्यों है इसका भी हमने आपको पिछले सेशन के अंदर जिक्र किया है, आप चाहें तो उसको जरूर देख सकते हैं। इसके बाद लोगों ने लक्षद्वीप की सोशल मीडिया के ऊपर बेहतरीन तस्वीरें साझा की और साथ में ट्रेंडिंग में चलता रहा बाइकॉट मालदीव्स, बाइकॉट मालदीव्स। लोग लक्षद्वीप की बेहतरीन तस्वीरें साझा करते रहे। This is our India, yes our island, कि ये हमारा इंडिया है, ये हमारे आइलैंड्स हैं, boycott Maldives, explore Indian islands. लोगों ने जमकर यही बात पूरे सोशल मीडिया के ऊपर छेड़े रखी। और इसके बाद दौर निकल कर आता है भारत के जो सेलिब्रिटीज़ हैं उनका। अक्षय कुमार साहब भी ट्वीट करके बोलते हैं कि मैं भी कई बार मालदीव गया हूं, लेकिन इस प्रकार की जो भद्दी जबान का इस्तेमाल आपके द्वारा किया जा रहा है ये ठीक नहीं है। एक्सप्लोर इंडियन आइलैंड्स के ट्रेंड के साथ ये आते हैं। इसके बाद आप देखते हैं सचिन तेंदुलकर साहब, वो भी एक्सप्लोर इंडियन आइलैंड्स के साथ निकल कर आते हैं। इन्होंने बताया कि मैंने भी अपने जन्मदिन के ऊपर भारत के एक खूबसूरत बीच पर अपना जन्मदिन मनाया था कि भारत के लोगों को चाहिए कि अपने जो आइलैंड्स हैं उनके ऊपर जाकर छुट्टियां मनाएं। इसी प्रकार से सलमान खान साहब निकल कर आते हैं। It is cool to see our honourable prime minister Narendra bhai Modi at beautiful clean and stunning beaches की भारत के साफ सुथरे बीचेस के ऊपर देखकर बहुत अच्छा लगा। And the best part is that ये हमारे इंडिया में है कि ये सारे के सारे जो खूबसूरत जगह हैं वो हमारे इंडिया में हैं। जॉन अब्राहम भी आते हैं और अपनी तरफ से अतिथि देवो भव बताते हैं कि हमारे यहाँ का जो कल्चर है वो है अतिथि देवो भव। बहुत बेहतरीन सेवाएं जो हैं लक्षद्वीप के अंदर इन्हें प्रदान की गई थी और साथ में ट्रेंड में ये भी शामिल होते हैं एक्सप्लोर इंडियन आइलैंड्स। अब बात आती है निकलकर जो मालदीव के खुद के नेता हैं। आप देखते हैं ये हैं मालदीव के फॉरेन मिनिस्टर, कौन से वाले, पुराने वाले फॉरेन मिनिस्टर जो पहले इनके राष्ट्रपति हुआ करते थे वो भारत समर्थक राष्ट्रपति हुआ करते थे। अब उन्हीं के समय पर ये रहे थे फॉरेन मिनिस्टर और ये सरकार को चेतावनी देते हैं कि आप नरेंद्र मोदी जी के बारे में कुछ उल्टा सीधा बोलकर आग से खेल रहे हैं, ये खेल बंद कीजिए। I call on the government, अपनी सरकार से ये कहते हैं टू रिप्रीमेंड दीज ऑफिशियल्स की इन ऑफिशियल्स के खिलाफ कार्यवाही होनी चाहिए। Public figures must maintain decorum, जितने भी पब्लिक फिगर्स हैं मालदीव के उन्हें अपना डेकोरम मेंटेन करके रखना चाहिए। They must accept that they are no longer social media activist, कि आप कोई सोशल मीडिया एक्टिविस्ट नहीं हैं, ये ध्यान रखिए। And that they are now interested with the responsibility, कि तुम्हारे ऊपर एक जिम्मेदारी है, उस जिम्मेदारी के साथ काम कीजिए। India is at time tested friend, India जब भी मालदीव को जरूरत पड़ी है भारत की, चाहे वो ऑपरेशन कैक्टस हो, जब भारत ने इनकी तख्ता पलट को बचाया था। इन मंत्री महोदय को वो सारी बातें याद हैं जो भारत ने इनके ऊपर एहसान किए हैं। ये अपनी सरकार को याद दिलाते हैं, India is time tested friend and unwavering ally, कि भारत हमारा एक बहुत ही बेहतरीन सहयोगी है। भारत बिल्कुल ऐसा है जैसे कि इमरजेंसी के समय में आपको कोई नंबर याद रहता है, 911 का नंबर जो इमरजेंसी के समय में याद रहता है, उसी तरह मालदीव की सरकार को भारत का नंबर याद रहता है। एट अ टाइम भारत सबसे पहला इनका पड़ोसी है जो इनकी मदद कर सकता है। हालांकि श्रीलंका इनके ज़्यादा नज़दीक है, लेकिन श्रीलंका खुद भारत की नज़र मदद पर निर्भर रहता है। ऐसी स्थिति में मालदीव का इकलौता एक ऐसा देश जो कि सक्षम है मालदीव को किसी भी चुनौती से बचाने के लिए, वो है भारत। तो ये यही याद दिला रहे हैं कि भारत जो है हमारा एक टेस्टेड फ्रेंड है। They have historically been the first to respond in our time of need, कि हमें जब जरूरत पड़ती है तो सबसे पहले जो रिस्पॉन्ड करता है वो इंडिया करता है। Our close relationship has been bound by mutual respect, ये याद दिलाते हैं कि एक दूसरे का जो सम्मान है उसी से हम दोनों देश जुड़े हुए हैं। History, culture and strong people to people relation, जो लोगों का एक दूसरे से भावनात्मक जुड़ाव है उसको सरकार के द्वारा खत्म ना किया जाए। आप देखते हैं अब्दुल्ला शाहिद जो कि इनके पुराने फॉरेन मिनिस्टर हैं, पीएम मोदी जी के साथ बेहतरीन रिश्ते इनके रखे जाते थे और इनके जो पुराने राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सालेह, जिनको जाना जाता है भारत के समर्थन के लिए, ये भी आते हैं और कहते हैं I condemn the use of hateful language against India, कि भारत के खिलाफ जो हेटफुल लैंग्वेज का इस्तेमाल किया जा रहा है मालदीव के अंदर, उसकी ये घनघोर निंदा करते हैं। By Maldivian government government officials की मालदीव की सरकार के जो ऑफिशियल्स हैं सोशल मीडिया के ऊपर भारत के खिलाफ जो जहर उगल रहे हैं उसकी निंदा करते हैं। India has always been a good friend to Maldives, Bharat हमेशा एक बेहतरीन मित्र रहा है मालदीव का। And we must not allow such callous remarks to negatively impact the age old friendship between our two countries, कि हम दोनों देशों के बीच इन बेवकूफ़ लोगों की बातों के चक्कर में कभी भी नहीं रिश्ते खराब होने चाहिए। इंडिया के लोगों के द्वारा किस प्रकार से मालदीव के टिकट्स कैंसिल होने शुरू होते हैं, बाढ़ आ जाती है। लोग सोशल मीडिया के ऊपर बताते हैं कि पूरा का पूरा एक सोशल मीडिया के यूजर्स बताते हैं कि इन्होंने अपना एक बर्थडे प्लान किया हुआ था मालदीव के अंदर, जो लगभग लगभग बुक हो ही चुका था, इन्होंने वो कैंसिल कर दिया। एक और सोशल मीडिया के ऊपर तस्वीर साझा होती है, बुकिंग जो है कन्फर्म की तस्वीर आती है, उसके बाद ये सज्जन जो है कंफर्म कैंसिल कर देते हैं, बुकिंग जो है अब कैंसिल्ड आती है। इसी प्रकार से बहुत बड़ी मात्रा में टिकट जो है वो कैंसिल होते हैं। मालदीव के मंत्री के बयान के बाद करीब 8000 से अधिक होटल की बुकिंग कैंसिल हो गई। इसके साथ ही 2500 फ्लाइट के टिकट कैंसिल हो गए। इतनी बड़ी मात्रा में इन्हें नुकसान झेलना पड़ेगा। इसके बाद फाइनली निकल कर आती है मालदीव की सरकार। Statement by the government of Maldives. Maldives की गवर्नमेंट का क्या स्टेटमेंट आया?
इसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आप यहाँ देखते हैं, the government of Maldives is aware of derogatory remarks on social media platform against foreign leaders and high ranking individuals. जो हाई रैंकिंग इंडिविजुअल्स हैं इंडिया के, उनके खिलाफ जो सोशल मीडिया के ऊपर चल रहा है उससे हम अवेयर हैं। These opinions are personal and do not represent the view of government of Maldives. की ये जितने भी लोग निंदा कर रहे हैं इनके ये पर्सनल व्यूज हैं। गवर्नमेंट जो है मालदीव की वो बिल्कुल भी इस इसको मतलब कुल मिलाकर इनके बयानों को सरकारी बयान ना समझा जाए, ये लोग पर्सनली कुछ भी बकवास कर रहे हैं। इसी प्रकार से जो पार्टी है मालदीव के अंदर, मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी, इसके द्वारा भी प्रेस रिलीज कर बोला जाता है कि जो भी लोग भारत विरोधी गतिविधियां मालदीव से कर रहे हैं उनके ऊपर एक्शन होना चाहिए, उन्हें सजा मिलनी चाहिए, जिसके चलते Maldives government suspends three ministers, तीन मिनिस्टर ये अपने सस्पेंड कर देते हैं। कौन-कौन से वो मिनिस्टर हैं? तो ये वो तीन मिनिस्टर हैं जिनको आप देख सकते हैं, इनको तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया जाता है और कहा जाता है कि आने वाले समय में भारत के साथ रिश्ते सुधारने की कोशिश करनी चाहिए। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से समझ में आया हो, पसंद आया हो। वीडियो को लाइक करें, अपने साथियों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट के माध्यम से अपनी राय जरूर रखिए। अगर चैनल पर पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।